ओम शांति। सुनते हैं प्यारे बाबा की ट्वेंटी थर्ड जनवरी 69 के अव्यक्त महावाक्य। आज की मुरली का टाइटल है, अस्थियाँ हैं स्थिति की स्मृति दिलाने वाली। आज की मुरली से चार क्वेश्चन नंबर वन। ब्रह्मा बाबा के शरीर छूटने से पहले शिव बाबा ने पूछा, वतन का अनुभव करने के लिए तैयार हो? तो ब्रह्मा बाबा ने क्या जवाब दिया? नंबर टू, शिव बाबा ने ब्रह्मा बाबा के नश्वर शरीर के दाह संस्कार पश्चात अस्थियाँ उठाते हुए क्या शिक्षा दी? नंबर थ्री, बाप दादा आपस में एक दूसरे से कब कब अलग होते हैं? नंबर फोर, त्रिमूर्ति बैज लगाते कौन सी बात स्वयं के लिए याद रखनी? तो ये चार क्वेश्चन है। मतलब शुरू शुरू के अनुभव जैसे कि सचमुच सब सुनने वाले उन दिनों में जैसे कि पहुँच गए, जैसे प्रैक्टिकल विजुअलाइजेशन कर रहे होंगे क्या क्या हुआ। हाँ, गवर्नमेंट से छुट्टी लेके संस्कार किया गया वहाँ जहाँ शांति स्तंभ है, और वहीं पे, और ये जगदीश भाई को बुद्धि में, भाई जी को बुद्धि में आया कि यहाँ पे ही होना चाहिए। तो सिरोही ज़िला, वहाँ कलेक्टर आदि सबसे एसपी से मिल के परमिशन ली गई और वहीं किया गया। फिर संस्कार के बाद अस्थि कलश वहाँ रखा गया और उसके बाद वहाँ पे, वहाँ दुनिया जिसे समाधि कहती, अपने यहाँ समाधि शब्द भक्ति मार्ग का, लौकिकता का हो जाता, हमारे यहाँ पे शांति स्तंभ जो शक्तिशाली स्थिति बनाता। तो आज सुनेंगे बाबा कैसे शिक्षाएं बड़ी प्यार भरी दे रहे हैं उन दिनों के अनुभव। अस मुरली का टाइटल है अस्थियां हैं स्थिति की स्मृति दिलाने वाली, तेईस जनवरी उनहत्तर। आज मैं आप सभी बच्चों से अव्यक्त रूप में मिलने आया हूँ। हाँ देखो, जितनी अव्यक्त मुरलियाँ ना हमेशा शुरू होती हैं, आज बाप दादा बच्चों से मिलने आए, लेकिन आज ब्रह्मा बाप की सोल बोल रही है, आज मैं आप सभी बच्चों से अव्यक्त रूप से मिलने आया हूँ। जो मेरे बच्चे अव्यक्त रूप में स्थित होंगे वही इसको समझ सकेंगे। आप सभी बच्चे अव्यक्त रूप में स्थित हो, किसको देख रहे हो, व्यक्त रूप में या अव्यक्त रूप में?
आप व्यक्त हो या अव्यक्त? अगर व्यक्त में देखेंगे तो बाप को नहीं देखेंगे। आज अव्यक्त वतन से मुलाकात करने आया। वाह। हाँ, ब्रह्मा बाबा कह रहे मैं आज अव्यक्त वतन से मुलाकात करने, अव्यक्त वतन में आवाज़ नहीं परंतु यहाँ आवाज़ में आया हूँ। हम्म, बाबा की आवाज़ तो आप सब जानते ही हैं कि अव्यक्त मुरली जब भी चलती थी वो अव्यक्त भाषा ही होती थी। हाँ, जो बाद में निकले हैं बच्चे अव्यक्त कोर्स के, उनको शायद वो उस चीज़ का अनुभव होगा, कुछ कम होगा। अव्यक्त क्या अवस्था बाबा बोलते थे, अव्यक्त शुरू होती थी वाणी, क्या नशा चढ़ जाता था, सब अव्यक्त में उड़ जाते थे। <laughs> प्रैक्टिकल भगवान आके दृष्टि दे, छोटी बात। अव्यक्त वतन में आवाज़ नहीं परंतु यहाँ आवाज़ में आया हूँ। आप सभी बच्चों के अंदर कौन सा संकल्प चल रहा है? अभी यह अव्यक्त मुलाकात है। जैसे कल्प पहले मिसल बच्चों से रूह रूहान चल रही है। रूह रूहान करने मीठे मीठे बाबा ने आप सभी बच्चों से मिलने भेजा है। शिव बाबा ने ब्रह्मा के सोल को, ब्रह्मा बाबा को भेजा है मिलने। जो थे वह अब भी हैं। दो तीन दिन पहले पहले मीठे बाबा से रूह रूहान चल रही थी। हम्म, रूह रूहान क्या है मालूम है? हाँ, अब दो तीन दिन पहले माना तेईस की ये मुरली है, तो तीन दिन पहले माना शरीर जैसे छूटने लगा उस वक्त, तीन चार दिन पहले समझो, बाबा का शरीर छूटा अठारह जनवरी। बाबा ने बोला वतन का अनुभव करने के लिए तैयार हो? हम्म, तो क्या जवाब दिया वो भी सुनो। ये शिव बाबा ने ब्रह्मा बाबा से पूछा, क्योंकि अब तो लंबा पार्ट तब से उनहत्तर से अव्यक्त वतन का ही चल रहा है ना, पर वो पहला दिन था, शुरू के दिन थे दो चार दिन। तो बाबा ने बोला वतन का अनुभव करने के लिए तैयार हो? क्या जवाब दिया होगा? यही कहा कि जो बाप की आज्ञा, जैसे चलाएंगे, जहाँ बिठाएंगे, जिस रूप में बिठाएंगे। देखा ब्रह्मा बाबा कितना समर्पण शिव बाबा के प्रति, जहाँ बिठाएंगे, जैसे बिठाएंगे, जहाँ खिलाएंगे। हाँ, बच्चों के अंदर यही संकल्प होगा कि बाप दादा ने छुट्टी क्यों नहीं ली। हम्म, बाबा को भी यह कहा, मतलब हाँ शिव बाबा को भी यही बोला कि सब बच्चे कह रहे हैं छुट्टी लेके क्यों नहीं गए। तो अब जवाब सुनो इसका। बाबा ने कहा अगर सभी बच्चों को बिठाकर छुट्टी दिलाऊं तो छुट्टी देंगे क्या बच्चे? <laughs> कभी नहीं देंगे। शिव बाबा को भी मजबूर कर देंगे कि नहीं। <laughs> आप भी बच्चों को देख, सर्विस को देख, बच्चों के स्नेह में आ जाएंगे कि इतना बच्चे कह रहे हैं, इसलिए जो बाप ने कराया वही ड्रामा की भावी कहेंगे। हाँ, कितनी प्यारी लग रही है शिव बाबा ब्रह्मा बाबा की रूह रुहान, कितनी अच्छी लग रही है। व्यक्त रूप में नहीं तो अव्यक्त रूप से मुलाकात कर ही रहे हैं। सर्विस की वृद्धि वैसे ही है, बच्चों की याद वैसे ही, लेकिन अंतर यह है कि वह अव्यक्त में अव्यक्त था और यह अव्यक्त ही है। जो नैनों की मुलाकात जानते होंगे वो नैनों से इस थोड़ी सी मुलाकात में अपने प्रति शिक्षा डायरेक्शन ले लेंगे। आप सभी को वतन में तो आना ही है, बच्चों से मुलाकात करने के लिए हर वक्त हर समय तैयार ही रहते हैं। अब जहाँ तक बच्चों की जितनी बुद्धि क्लियर होगी उसी अनुसार ही अव्यक्त मिलन का अनुभव कर सकेंगे। बुद्धि क्लियर नहीं तो अव्यक्त मिलन की अनुभूतियाँ और बाबा से रूह रुआन और मैसेज वो सब भी अनक्लियर ही रहेंगे। <laughs> बुद्धि क्लियर चाहिए। हम्म, शक्ति इस रूप में स्थित हैं। दीदी से बाबा पूछ रहे हैं, दीदी मनमोहिनी से शुरू शुरू में बाबा हमेशा जब तक दीदी थे स्पेशल मिलते थे, क्योंकि यज्ञ की कंट्रोलर दीदी को कहा जाता था। जैसे साथ थे वैसे ही हैं, अलग नहीं। अभी शक्ति स्वरूप का पार्ट प्रत्यक्ष में दिखाना है। जो बाप की शिक्षा मिली है वह प्रैक्टिकल में करके दिखाना है। शक्ति सेना बहुत है, अभी पूरा शक्ति स्वरूप बन जाना। अभी तक बच्चे और बाप के स्नेह में चलते रहे, अब फिर बाप से जो शक्ति मिली है उस शक्ति से औरों को ऐसा शक्तिवान बनाना है। वही बाप के स्नेही बाप के साथ अंत तक रहेंगे। अभी मीठे मीठे बाबा दृश्य दिखला रहे हैं आप सभी बच्चों का। आप अस्थियां उठा रहे थे, हाँ, अस्थियों को नहीं देखना, किसको देखना है अस्थियां उठाते हुए? <laughs> हम्म, संस्कार के बाद अस्थियां उठाई जाती हैं ना। अस्थियों को नहीं देखना, स्थिति को देखना।
यह अस्थियाँ स्थिति स्वरूप हैं। एक एक रग में स्थिति थी। वाह वाह वाह। तो बाहर से वह अस्थियों को रखा है, परंतु इसका अर्थ भक्ति मार्ग का नहीं उठाना। इन अस्थियों में जो स्थिति भरी हुई है, हमेशा उसको देखना है। साधारण मनुष्य को ये बातें इतना समझ में नहीं आएंगी। बच्चों का स्नेह है और सदा रहेगा, 21 जन्म तक रहेगा। आप सभी सतयुगी दुनिया में साथ नहीं चलेंगे क्या? राज्य साथ नहीं पाएंगे? साथ ही हैं, साथ ही रहेंगे जन्म जन्मांतर तक। अभी भी ऐसा नहीं समझना बाप है दादा नहीं, या दादा तो बाप नहीं। हाँ, ना ना ना, हम दोनों एक दो से एक पल भी अलग नहीं हो सकते। लो जवाब दे दिया बाबा ने यार। कितना टाइम अलग होते हैं, प्रश्न था ना बाप दादा आपस में, एक पल भी अलग नहीं हो सकते। <laughs> इतना वंडरफुल कनेक्शन है ब्रह्मा बाप और शिव बाप का। ऐसे ही आप अपने को त्रिमूर्ति ही समझो। इसलिए कहते हैं त्रिमूर्ति का बायज हमेशा साथ रखो। ये देखो, इधर लक्ष्मी नारायण, इधर त्रिमूर्ति का भी है। हाँ, तो बाबा ने कहा कि इसलिए कहते त्रिमूर्ति का बैज हमेशा साथ रखो। जब ब्रह्मा विष्णु और शंकर तीन को देखते हो तो आपकी भी त्रिमूर्ति की याद, अर्थात कौन से तीन, अपनी त्रिमूर्ति की याद, ब्रह्मा विष्णु शंकर वो तो इसमें दिखाए स्थापना पालना, लेकिन अपनी त्रिमूर्ति कौन सी है, अर्थात अपना स्वरूप और बाप दादा की याद। बाप दादा दो हो गए और एक अपना स्वरूप त्रिमूर्ति हो गए ना। त्रिमूर्ति की स्थिति मशहूर है, बाप दादा और मैं इकट्ठे साथ हैं। इसमें ही आप सभी बच्चों का कल्याण है। कल्याणकारी बाप जो कहते हैं, जो कराते हैं, उसमें ही कल्याण है। इसमें एक एक महावाक्य में, एक एक नज़र में बहुत कल्याण है। लेकिन स्थूल को परखने वाले कोई कोई अनन्य और महारथी बच्चे हैं। अब आप भी इतना ही शीघ्र कर्मातीत स्थिति में स्थित रहने का पुरुषार्थ करो। जैसे यहाँ हर समय बाप दादा के साथ व्यतीत करते थे, वैसे ही हर कर्म हर समय अपने को साथ ही रखा करो। बच्चे यही शिक्षा याद रखना, कभी नहीं भूलना। हाँ, साथ रखना है बाबा को, हर समय हर वक्त सहयोगी साथ बना के रखना है। जितना व्यक्त स्थिति में स्थित होंगे उतना उस अव्यक्त स्थिति से कर्मेंद्रियों द्वारा कर्म ऐसा होगा जैसे श्रीमत राय दे रही। यह अनुभव बच्चे पाएंगे।
अब अपनी अव्यक्त स्थिति के आधार से ऐसा कर्म काम करना, जैसे श्रीमत के आधार से हर काम होता रहा है। जिस चीज़ के साथ बाप का स्नेह है, उससे उतना स्नेह रखना रखना ही अपने को सौभाग्यशाली बनाना है। हम्म, जिसका बाप के साथ स्नेह है, वही अंत तक स्थापना के कार्य में मददगार रहेंगे। इसलिए स्नेही होने की कोशिश करो। कैसी भी माया आवे, माया जीत बनना। जैसे बैज लगाते हो वैसे मस्तक पर विजय का बैज लगाओ। <laughs> मधुबन का नक्शा सारे वर्ल्ड के सामने म्यूजियम के रूप में होना चाहिए। अविनाशी भंडारा है ना, इसका और भी ज़्यादा शो करना है। जैसे सभी बच्चे पत्र लिखते थे वैसे ही लिखते रहना, जैसे डायरेक्शन लेते थे वैसे ही लेना। शरीर की बात दूसरी है, सर्विस वही है। इसलिए जो भी बात हो मधुबन में लिखते रहना, अपना पूरा कनेक्शन रखना, दूसरे को भी अपनी अवस्था का सबूत देना। आपको देख और भी ऐसे करेंगे। फिर विदाई के समय बाबा क्या कह रहे हैं, यह तो आप बच्चे जानते हो कि जो भी ड्रामा का पार्ट है इसमें कोई गुप्त रहस्य भरा हुआ है। क्या रहस्य भरा हुआ है वह समय प्रति समय सुनाते रहेंगे। अब तो आपको वही यादगार जो आकाश में है, दुनिया वाले इन आँखों से देखेंगे कि यह धरती के सितारे किसकी श्रीमत पर चल रहे हैं। अच्छा, बाबा ने कहा है ज़्यादा समय वहाँ नहीं बैठना। <laughs> आ, कितनी सुंदर विदाई ले रहे हैं ब्रह्मा बाप शिव बाबा के आर्डर को मानते हुए कि ज़्यादा वहाँ ना बैठ जाना। <laughs> तब बाबा ने कहा अच्छा, बाबा ने कहा है ज़्यादा समय वहाँ नहीं बैठना, इसलिए अच्छा विदाई। बाबा विदाई लेके उड़ गए। ओम शांति। सब बच्चों को याद प्यार और नमस्ते। ओम शांति।
अगर आप हर रोज़ अव्यक्त मुरली सुनना चाहते हैं तो यूट्यूब पर टाइप करें Avyakt Vani Gyan Amrit चैनल। जी हाँ, फिर से सुनिए, आपको सर्च में सिर्फ यही लिखना है Avyakt Vani Gyan Amrit चैनल। और अब एक ये दूसरी बहुत अच्छी वीडियो देखने के लिए ऊपर दिए गए बॉक्स पर क्लिक ज़रूर करें।